Hello everyone, welcome to A A online solution. मैं हूं अशफाक। तो आज आपके लिए इम्पोर्टेंट यहां पर उर्दू के मुख्तसर सवालात व जवाबात लाया हूं आपके लिए, जो कि class 10th वालों के लिए है और ये खास कर बिहार बोर्ड वाले के लिए, ठीक है, because उन्हीं का सिलेबस मुझे पता है और अगर अलग स्टेट का सिलेबस तो मुझे पता नहीं उर्दू का कौन कौन सा उनका है। तो फिलहाल मैं बिहार बोर्ड के लिए यहाँ पर बनाया हूँ, लेकिन अगर बिहार आप किसी भी बोर्ड से हो, अगर ये लेसन ग्लोबल वार्मिंग करके नाम का कोई लेसन होगा या डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के बारे में होगा या तो अफसाना के बारे में कुछ होगा आपके किताब में, तो आपके लिए भी ये बेनिफिट होगा, ठीक है। सबसे पहला सवाल शुरू से लेकर आखिर तक देखें और सभी सवालात को अपने कॉपी पर नोट करें, ठीक है। इससे क्या होगी, आपकी जो तहरीर है वो सुधर जाएगी और आपका जो इमला में जो गलती होती है ना वो भी नहीं होगा। तो सबसे पहला सवाल है कि ग्लोबल वार्मिंग से कैसे कैसे निजात मिल सकती है, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग जिसको इंग्लिश वर्ड है ग्लोबल वार्मिंग, वैश्विक उष्मानता क्या बोलते हैं, वैश्विक उष्मा इस तरह बोलते हैं ना। तो ग्लोबल वार्मिंग से कैसे निजात मिल सकती है? आंसर है यहाँ पे, ग्लोबल वार्मिंग से निजात पाने के लिए जंगल ना काटे जाए और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाए जाए। तो एक सिंपल सा यहाँ पे हो गया। तो जंगल नहीं काटने का मैटर ये हो गया कि जंगल कट रहा है और इंसानों की संख्या जो तादाद जो है बढ़ती जा रही है। तो सबसे बड़ी जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो जिम्मेदार जो गैस है वो है जी सी ओ टू, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड इसके जिम्मेदार है। तो जब पेड़ कटेंगे और इंसान जब इंसान की तादाद जब बढ़ेंगे तो फिर सी ओ टू की मात्रा बढ़ जाएगी, इससे ग्लोबल वार्मिंग में इजाफा होगा। तो हमको इससे निजात पाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पेड़ जंगल ना काटें और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो पेड़ लगाया जाए। तो यही ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने का एक ज़रिया है, ग्लोबल वार्मिंग से निजात पाने का एक ज़रिया यह है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है आपका है डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की तसनीफ़ात का जिक्र कीजिए, यानी कि उस उन्होंने कौन कौन सी किताबें लिखी, तसनीफ़ के बारे में बताना है, ओके। तो ये ज़्यादा लॉन्ग नहीं, सिंपल सा आंसर है। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का एक अफसानी मजमुआ है अनोखी मुस्कुराहट। ये नाम भी याद रखना, आपको ऑब्जेक्टिव सवाल में भी बहुत हेल्प मिलेगी कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का एक अफसानी मजमुआ कौन सा, अनोखी मुस्कुराहट अफसानवी मजमुआ है, ठीक है। और इसके नाम से है नफ्सियाती रवाये, एक ये है नफ्सियाती रवाये है, नफ्सियाती मजमून का एक मजमुआ है। तो नफ्सियाती मजमून का एक मजमुआ कौन सा, नफ्सियाती रवाये। ज़ख्म के फूल, ये भी ये शायरी मजमुआ है, ठीक है। ज़ख्म के फूल ये भी शायरी मजमुआ है और ये किनका है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का है। इनके अलावा उन्होंने नफ्सियाती किताबें भी लिखी है बहुत सारी, जिनसे तलबा ने बहुत इस्तिफ़ादा हासिल किया, यानी कि बहुत उसको फ़ायदा हुआ है, है ना। तो इस तरह से चार पाँच लाइन यहाँ पे लिख देना है आपको, दो नंबर या तीन नंबर का सवाल रहे तो उसमें आपको फ़ायदा होगा। नेक्स्ट सवाल आपका थर्ड सवाल देखें, सिनफ अफसाना पर पांच जुमले लिखे, अफसाना के बारे में बताना है पांच जुमला, ठीक है।
तो अफसाना पे जब पांच जुमला बताते हैं तो कुछ इसमें नावल की भी बात आ जाएगी। आंसर है कि सिर्फ अफसाना दास्तान और नावल के मुख्तसरीन शक्ल है, यानी कि अफसाना जो है ना, अफसाना के मतलब कहानी, स्टोरीज को बोलते हैं। तो अब दास्तान वही हुआ, अफसाना जो है दास्तान और नावल की मुख्तसरीन शक्ल है, मतलब छोटा सा एक शक्ल है अफसाना, जो कि दास्तान एक लंबी चौड़ी जो कहानी होती है उसको दास्तान कहते हैं, और एक अफसाना वह छोटा सा कहानी, और नावल जो पूरी ज़िंदगी के बारे में उसका दिया होता है, कहानी जो होती है, तो एक मुख्तसरीन शक्ल है। बिलअल्फाज दिगर मुख्तसर कहानियों को ही फ़नी एतबार से अफसाना कहते हैं, यानी कि जो कहानियाँ जो होती है उसको मुख्तसर मुख्तसर तौर पर जो बयान किया जाता है किताबों में, उसी फ़नी एतबार को क्या कहते हैं, अफसाना कहते हैं। उर्दू में अफसाने की रवायत नावल की बनिस्बत हालिया है, मतलब कम है। उर्दू में जो अफसाने की जो रवायत रिवायत है नावल के की बनिस्बत जो है हालिया है। नावल में किसी शख्स की ज़िंदगी की मुकम्मल अक्कासी होती है, यानी कि जब नावल आप पढ़ते हो तो उसमें किसी शख्स की ज़िंदगी की मुकम्मल अक्कासी होती है, यानी कि जब से वो पैदा हुए और जब इंतकाल हुए उनके दरमियान क्या क्या उनके बीच में मरहला आए, किस तरह के हालात आए, उन सभी का जिक्र होता है नावल में। लेकिन ऐसा जबकि अफसानों में किसी शख्स की ज़िंदगी के एक पहलू को पेश किया था, मतलब एक पहलू का, यानी कि नावल में क्या है ना कि आदमी पैदा हुआ तब से लेकर के और जब इंतकाल हुआ तब से पूरी कहानी उसकी ज़िंदगी में क्या क्या चीज़ गुजरा है, बचपनों में, जवानी में, बुढ़ापा में, सारा यहाँ पे जिक्र होता है नावल में। लेकिन अफसाना में ऐसा नहीं होता है, कुछ एक घटना हो गया, कुछ एक वाक़या हो गया, उसको पेश पेश किया जाता है, या तो शादी के मंजर हो, या माँ बाप को देखने में हो, या तो कहीं कमाने जा रहा हो उसके लिए, या तो बचपना का हो, यानी कि छोटा सा एक पहलू जो है एक पेश किया जाता है किसमें, अफसाना में। याद रहेगा। अफसाने को हम नशिस्त में पढ़ सकते हैं, एक छोटा सा तौर पे हम पढ़ सकते हैं, जबकि नॉवेल के साथ नॉवेल के साथ ऐसी बात नहीं है, इसे पढ़ने के लिए नशिस्त दरकार है, है ना, कई नशिस्त दरकार। यानी कि अफसाना को अगर पढ़ना तो एक छोटी सी अगर किताब है, दो तीन पेज का है, एक छोटी मोटी किताब है तो वो भी पढ़ सकते हैं। लेकिन अफसाना नॉवेल के लिए आपको नशिस्त पढ़ना पड़ेगा, पूरी किताबें पढ़नी पड़ेगी, तब आपको समझ में आएगा। आया समझ में? यानी कि जब आप अफसाना पढ़ रहे तो छोटी सी अगर दो तीन पेज का है वो पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा ये कहना क्या चाहता है। लेकिन नॉवेल के लिए उसकी किसी भी किसी भी शख्स की पूरी ज़िंदगी उसके हालात दिया होता है, तो आपको पूरी नशिस्त पढ़नी पड़ेगी, पूरी नशिस्त की दरकार है। आज की तेज़ रफ्तार मशीनी ज़िंदगी में नॉवेल पढ़ने की फुर्सत किसे है? सही बात है जी। अभी जो इतना सा मतलब जो ज़िंदगी सबकी गुजरी, तेज़ रफ्तार मशीनी वाली ज़िंदगी गुजरी, इतना सभी के पास वक्त नहीं है। अब मोबाइल का ज़माना आ गया, कंप्यूटर का ज़माना आ गया, आदमी बहुत फास्ट हो गया, टाइम वक्त जो है बहुत जल्दी मतलब बहुत कीमती हो गया सबके पास, और इतना टाइम नहीं कि सब नॉवेल पढ़े, इसलिए अफसाना का मुताला करता है। अफसाना पढ़ने के बाद उसको थोड़ा सा दिलचस्पी आ जाता है, एक वाक़या दिया होता है या तो फिर बचपना के बारे में हो या किसी वाक़या के बारे में हो तो उसको पढ़ता है, बस उसी में दिलचस्पी होता है। लेकिन पहले जाना पहले सब लोग अफसर नॉवेल को बहुत पढ़ते थे, और अभी भी बहुत सारे ऐसे शख्स हैं जो नॉवेल को पसंद करते हैं, जिसके पास फुर्सत है, जो है ना, जो फ्री है, जो फुर्सत में है, वो नॉवेल को भी पढ़ते हैं।
तो यहाँ पर तीन नंबर सवाल हो गया, इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है। और नेक्स्ट सवाल आपका है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जी ये, कि सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण का मुख्तसर तारुफ कीजिए। यानी कि सूरज ग्रहण जिसको बोलते हैं हिंदी में, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण, सूर्य ग्रहण बोलते हैं, चंद्र ग्रहण बोलते हैं, वही उर्दू में बोलते हैं सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण का मुख्तसर तारुफ पेश कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण कायनात में पेश आने वाला एक जोग्राफियाई वाक़या, मतलब भौगोलिक घटना है। सूरज ग्रहण होता है जो चांद ग्रहण होता है वो कायनात में पेश आने वाला एक जोग्राफियाई वाक़या वाक़या है। इस वजह से होता है, ये इस वजह से होता है कि किसी सैयारा, यानी कि सैयारा का मतलब क्या होता है, किसी ग्रह या सितारों पर आ, क्या है, तेज़ी या मुकम्मल जुज़वी जुज़वी या मुकम्मल तौर पर पर्दा पड़ जाना, मतलब कि कम रूप में छोटी सी या तो पूरी तरीके से पर्दा पड़ जाना, वही उसी को हम लोग कहते, कहते हैं गहन। क्या कहते हैं, गहन के नाम से जानते हैं। यानी कि अगर सूरज पर किसी चीज़ का पर्दा पड़ गया तो सूरज गहन बोलते हैं, चांद पर पर्दा पड़ गया तो चांद गहन बोलते हैं। यानी कि किसी चीज़ पर, सितारों पर या सैयारों पर जो है जुज़वी यानी कि एकदम कम मात्रा में भी या तो पूरी तरीके से मुकम्मल तौर पर पर्दा या साया पड़ने को हम क्या कहते हैं, गहन के नाम से जानते हैं। इस दुनिया इस दुनिया बासिंदों इस दुनिया के बासिंदों को दो तरह के गहन से वा, वास्ता पड़ता है। जाहिर बात हम लोग दो तरह से दो तरह के जो हम लोग गहन को हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। और एक सूरज गहन देखते हैं, दूसरा चांद गहन, यानी कि गर्दिश करते हैं, ठीक है। एक वक्त ऐसा आता है कि जब चांद का साया सूरज पर पड़ता है, है ना। जाहिर बात चांद का साया सूरज पर पड़ गया तो सूरज तो दिखेगा नहीं, इसको बोलते हैं सूरज गहन, है ना। सिंपल से जानते हैं कि जब चांद का साया जो है सूरज पर पड़ जाता है तो उसको क्या कहते हैं, सूरज ग्रहण बोलते हैं। और जब सूरज का साया चांद पर पड़ जाएगा, तो जब सूरज का साया चांद पर पड़ जाएगा तो चांद हमको नहीं दिखेगा, तो उसको हम बोलते हैं चांद ग्रहण कहते हैं, ठीक है। ये वाक्य होता है। नेक्स्ट सवाल आपका ये आ, अच्छा सवाल है, दयाशंकर नसीम का वाक्य। देखिए आप बिहार बोर्ड से है ना, तो बिहार बोर्ड का आपको तो पता होगा साठ नंबर का ऑब्जेक्टिव सिर्फ उर्दू में आता है, उसमें से आपको सिर्फ पचास नंबर बनाना है और पचास नंबर का रहेगा, है ना। और उसमें उसके बाद फिर बीस नंबर का जो सवाल रहेगा वो दो दो नंबर का रहेगा, यानी कि दस क्वेश्चन रहेगा आ, जो दो दो नंबर का रहेगा। तो यहाँ पे हो गया आपका बीस नंबर ऐसे ही हो जाएगा, सत्तर नंबर। और बाकी जो तीस नंबर रहेगा वो खतूत लिखने के लिए रहेगा, मजमून लिखने के लिए रहेगा, खुलासा लिखने के लिए रहेगा, या तो फिर किसी की ज़िंदगी के तारुफ बयान करने को रहेगा, ठीक है। तो इस तरह के सवाल भी आ सकते हैं, इसको तीन नंबर में डाल सकते हैं, लेकिन अभी वैसा देखा नहीं गया, लेकिन फिर भी आप इसको शॉर्ट करके दो नंबर में बना सकते हो, ठीक है। आ, तो फाइव नंबर सवाल देखिए जी, दयाशंकर नसीम का तारुफ पेश करना है। तो दयाशंकर के बारे में बताना है। नसीम का पूरा नाम पंडित दयाशंकर कोल था और नसीम तखल्लुस रखते थे। उनके वालिदा का नाम गंगा प्रसाद था, ठीक है। उनके सॉरी उनके वालिद का नाम क्या था, गंगा प्रसाद कोल था। ये लोग कमिश कश्मीर हाँ कश्मीर ब्राह्मण थे ब्राह्मण थे कश्मीर ब्राह्मण थे। नसीम के मौत नसीम के मोरस कश्मीर से हिजरत करके, यानी कि उनके जो आबाओ अजदाद थे कश्मीर से हिजरत करके लखनऊ आ गए थे और यहीं मुस्तकिल सकूनत इख्तियार कर ली, यानी कि फिर अस्थाई जो है अस्थाई रूप से लखनऊ में रहने लगे। लखनऊ में ही अठारह सौ ग्यारह में नसीम की पैदाइश हुई, है ना, यानी कि उनके आबाओ अजदाद आ गए थे लखनऊ कश्मीर से रहने के लिए और अठारह सौ ग्यारह में नसीम की पैदाइश हुई। इस बच्चे का नाम जो है दयाशंकर कौल रखा था। तो नसीम को बचपन से ही शेर व शायरी से फितरी दिलचस्पी थी, है ना, बचपन से ही इनको फितरी दिलचस्पी थी शेर व शायरी करने की। चुनांचे इसी ज़माने से शेर कहना शुरू कर दिया। तब शायरी में ख्वाजा हैदर अली आतिश लखनवी के शागिर्द हुए, यानी कि इनका जो शायरी जो शायरी का जो पहला ये शागिर्द है वो ख्वाजा हैदर अली आतिश लखनवी के शायरी शागिर्द हुए हैं और शायरी में अपने उस्ताद का ही रंग इख्तियार किया, यानी कि उनके जो उस्ताद थे ख्वाजा हैदर अली आतिश लखनवी, उन्हीं का ही रंग जो है इख्तियार किया और खूब लिखा, बहुत सारे शेर व शायरी लिखा। नसीम की शोहरत गुलजार नसीम की वजह से है, ठीक है ना, गुलजार नसीम की वजह से नसीम की शोहरत है और ये उर्दू की अहम तरीन मसनवियों में से एक है। कौन? गुलजार नसीम। तकरीबन दो सदियों के गुलजार गुजारने के बाद भी मसनवी गुजार गुलजार नसीम की मकबूलियत में कोई कमी वाक़ नहीं हुई है, ठीक है। यानी कि दो सदियों तक, सदियों मतलब सौ साल का एक सदी होता है, तो दो सदियों के गुजारने के बाद भी मसनवी गुलजार नसीम की मकबूलियत में कोई कमी नहीं, मतलब मकबूलियत समझते हैं ना, लोकप्रियता जिसको बोलते हैं, लोकप्रियता, तो मकबूलियत में कोई कमी नहीं वाक़ हुई है। लेकिन अफसोस ये है कि नसीम की उम्र नसीम की उम्र ने वफा नहीं की, मतलब बहुत ही जल्दी तैंतीस साल की उम्र, मुख्तसर उम्र पाकर जवान जवान साली में ही अठारह सौ पैंतालीस में ही इस वो जो है इस दारे फ़ानी से कूच कर गए। यानी कि नसीम दयाशंकर नसीम जो है वो तैंतीस साल की उम्र में भी उम्र में ही जवानी साला में ही अठारह सौ पैंतालीस में इस दारे फ़ानी से कूच कर गए। तो इस तरह से आपका यहाँ पे पांच सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूरा हो गया है और मेरे ख्याल से आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही पढ़ ही रहोगे, नहीं अगर पढ़े हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे बहुत सारे सब्जेक्ट का लिखा हुआ है, लेकिन एक उर्दू भी लिखा हुआ है, उर्दू का लिंक जैसे क्लिक करोगे आ, class tenth का जो चैप्टर है, यानी कि पच्चीस छब्बीस चैप्टर है आपका दरख्शां का, उन सभी चैप्टर का जितना सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो पाता है मैं आपके लिए पूरा इंतजाम कर दिया हूँ, जाएं वहाँ पर देखें और सभी को कॉपी पर नोट करने की कोशिश करें। फिलहाल इसका मैं पी डी एफ भी आपको प्रोवाइड करूँगा, इसके लिए आप टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, ठीक है, टेलीग्राम जो कि प्ले स्टोर में मिलेगा फ्री फ्री, और वहाँ पर सर्च कर लेंगे A A online solution, A A online solution दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पर आप लोग के लिए ग्रुप बनाया गया, इसमें आ, मुस्लिम नॉन मुस्लिम सारे जुड़े हुए हैं, साइंस सोशल मैथ सब बहुत सारे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं। तो आप यहाँ पे ज्वाइन हुए और आपके लिए उर्दू का एक स्पेशल ग्रुप बनाया हुआ जिसमें उर्दू का क्यूज़ वगैरह भी होता है, ठीक है। तो अगर अगर आप चाहते हैं कि उसमें ऐड होना तो मुझे पर्सनली वहाँ से मैसेज करेंगे और मैं वहाँ पे सेंड कर दूंगा, आपको वहाँ पे ऐड कर दूंगा, ठीक है। ओके, तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में जी। अच्छी लगी वीडियो तो लाइक करना और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना ताकि उसको भी इसका फ़ायदा इस लॉकडाउन में हो जाए। ओके, तो पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, है ना। That's all, thank you everyone.